हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ कोमल जैन और आज भी मैं आपके लिए लाई हूँ एक दो मिनट के छोटी से स्टोरी कहानी को पुरा एंड तक ज़रूर देखें और अगर कहानी अच्छी लगे तो लाइट और कॉमेंट करना ना भूले और आप मुझे फॉलॉ भी कर सकते हैं तो आज के कहानी है मैंडग की बहुत सारे मैंडग एक जगपे इकटे हुए और मैंडगों का एक कॉम्पिटिशन रखा गया कॉम्पिटिशन ये था कि एक पोल था बहुत उंचा और बड़ा सा उस पे चड़ाई करनी थी और वापस उतरना था जो सबसे पहले नीचे पहुंचेगा वापस वही बीनर को सिद किया जाएगा अब कुछ मैंडगों ने पार्टिस्पेट किया कुछ लोग ने पहले ही गिवफ पर दिया तो कुछ लोगों ने पार्टिस्पेट किया तो कुछ मैंडग चड़ने लगी और थोड़ी दूर पहुंचने के बाद गिर गए और कुछ ने हारमान ली और लेकिन कुछ लोग वो आदे से जादा उंचाई पे पहुंच गए, एक मैडक था, वो धीरे धीरे चड़ाई करते जा था, नीचे के लोग थे, वो कुछ मैडक बोल रहे थे कि उपर चड़तो जाओगे, लेकिन उतरते वक्त नहीं उतर पाओगे, तुम गेड़ जाओगे, कुछ लोग बोल रह है, बहुत इस तरीके से नीचे से जो बाकी मैडक थे, जो चड़ाई नहीं कर पा रहे थे, जो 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 से बाते कर रहे थे, कुछ चिला रहे थे, कुछ ना जाने के लिए बूल रहे थे, लेकिन वो मैडक था, वो चड़ाई करता जा रहा था, चड़ाई करती करती वो उप बस नीचे की और आ गया और इस तरह किसे वो विजेगोश्यत हो गया जब एक जिन्होंने मैड़को का कॉंपेटिशन रखवाया तो उनमें से जो में था उसने पूछा कि तुमने लक्ष को कैसे हासिल किया उसनोंने इतना क्वेशन किया ही था कि उसके साथ ही मैड़को ने पूछा कि इसने जीत इसलिए हासिल की क्योंकि ये बहरा है और ये कानों से सुन नहीं सकता है तो अगर वो भी बाकी लोगों की तरह लोगों की बात सुनता तो वो कभी भी उपर की तरफ चड़ा ही नहीं कर सकता था कहने का ताथ पर यह है कि कई बार लोग आपको कर लें कि हमें उस लक्ष को पाना ही है तो हम वो कर सकते हैं तो लोगों की बातों को नजरंदार्स करना भी हमें आना चाहिए और अपने लक्षी की और निरंदर अग्रसर होते रहना चाहिए तो हम सपलता निश्चीते प्राप्त कर सकते हैं आपको ये कहानी कैसी लगी औ और इस काने से आपको क्या सीखने को मिला मुझे कॉमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं. Thank you.